कुही तालुका के एक एक किसान भाई को दगा देकर फंसा दिया है। एक तरफ सरकार का कहना है कि हम किसानों के हक के लिए काम कर रहे हैं, किसान के हक कायदे तैयार कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है। उलट मध्य सावरकर पर नियंत्रण नहीं रखते हुए अवधेश सावरकरों के आतंक से किसान आत्महत्या कर रहा है।
किसानों का लेकिन सबसे ज्यादा साहूकारों व अन्य कारणों से किसानों को ठगा जा रहा है। मोहदरा पोस्ट ईसापुर नवेगांव तालुका कुही जिला nagpur. यह सावरकर मेरे पिता से छह अवैध उधारदाताओं अवैध सावरकर का धूमा कुल उमेश गुलाबराव माकड़े और इकतालीस वर्ष मनोहर महादेव रावजी कावटे सैंतीस वर्ष की अरविंद कवड़ू गिलुरकर ने मुझे धोखा देने का अनुरोध किया है। तीनों मकर धोकला तालुका उमरेड जिला nagpur, भास्कर लांजेवार कुही सर्वोदय विद्यालय तालुका कुही जिला nagpur, पाँच मारुति भास्कर लांजेवार कुही, छह मालती भास्कर लांजेवार कुही तालुका कुही जिला nagpur के तीनों अवैध साहूकार कुही से असे एकूण सावरकर अवैध साहूकारों ने बिना मुझे जाने और मेरे नाम पर किरण की रजिस्ट्री की। खेती मुझे पता न चलते उसने अपने नाम पे कर दी पंजीकरण कराकर और बदल कर मुझे और मेरे परिवार को भी धोखा दिया है। यह और मेरे परिवार को धोखा देने और मेरे परिवार को बेनकाब करने की उनकी गहराई चाल थी। उनकी पूरी तरह से जांच की जाए और परिवार को खुलेआम ऐसा करने के संबंध में सख्त कार्रवाई की जाए और मेरा खेत मेरे नाम पर ट्रांसफर किया जाए। बार बार वरिष्ठ कार्यालय एवं पुलिस कार्यालय के चक्कर काट कर पुलिस विभाग के अधिकारी एवं अधिकारी मेरी और मेरे मामले की अनदेखी कर रहे हैं और मेरे पास आत्महत्या करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। उपरोक्त छह अवैध सावरकर ने अनावेदकों ने विक्रय किया है। संपत्ति का विलेख और बाजार मूल्य रुपए पंद्रह लाख और सत्तर हजार दिखाकर रजिस्ट्री कर दी है। भले ही उसने मेरे को एक भी रुपया नहीं दिया है, भले ही हमें इस बात की कोई जानकारी नहीं है कि यह कब और किस रूप में भुगतान किया गया था। इसकी सखोल चौकसी की जांच की जानी चाहिए कि बिक्री कैसे हुई। माननीय उप पंजी कुही के दायरे में आने वाली अचल संपत्ति का विलेख कैसे किया गया और कैसे रुपए के विक्रय विलेख की जांच की जाए और हमें उचित न्याय दिया जाए। मेरा खेत मौजा मोहदरा तलाठी साझा संख्या सात दो दशमलव पाँच आठ हेक्टेयर आर है। इस प्रकार है। मुझे जनवरी 2016 में पैसों की जरूरत थी। उसके लिए जब मैं एक साहूकार के इंतजार में कुही आया तो मुझे सोमकुंवर रा टाकली ता कुही जिला nagpur के एक व्यक्ति ने बताया कि कुही के भास्कर लांजेवार सर्वोदय विद्यालय के पीछे रहते हैं और आप उनके पास जाओगे तो वह आपके काम को पूरा करेंगे। आवश्यकता है जनवरी 2016 में मेरे बड़े भाई के पास लांजेवार ने पुत्र चूड़ामणि भयंकर ने बुधवार को मुझे संदेश भेजा कि आप आकर मुझे मिल लें। जब मैं उनके पास गया तो उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं कहाँ रहता हूँ, क्या करता हूँ, कहाँ खेती करता हूँ और कितनी खेती है। तो मैंने कहा है कि तुम्हारे लिए एक साहूकार से पचास हज़ार रुपये वसूल करूँगा। मैंने कहा कि मैं बहुत परेशानी में हूँ और पैसे की ज़रूरत है। उसने कहा कि मेरे माध्यम से दो एकड़ ज़मीन दी जाए। मैंने कहा हाँ, लेकिन मेरी नौकरी से जून 2018 में रिटायरमेंट है। समय पर पैसा सरकार की ओर से मेरे खाते में है। जैसे ही पैसा जमा हो जाएगा मैं आपको एक लाख रुपए वापस कर दूंगा और मेरा खेत मेरे नाम हो जाएगा। उपरोक्त छह व्यक्तियों ने तय किया है कि ठीक है, तुम जैसा बोलोगे वैसा करेंगे। मैंने हाँ बोला, लेकिन जनवरी 2016 के अंतिम सप्ताह में चूड़ाराम भिवंकर ने मुझे बताया कि आपका काम हो गया है, लेकिन एक साहूकार आपको पैसे दे रहा है। चलो अंदर चलते हैं और एक मुहर लेते हैं और लेते हैं हमारे साथ पैसा। पैसा नहीं लाया आपको श्री भास्कर लांजेवार के घर में आना पड़ेगा। तब भास्कर लांजेवार मुझे अर्जनवेश श्री सरिन सामहरकर के पास ले गए और मुझे वहीं रोक दिया और मुझे बताया कि पार्टी आधे घंटे में आ रही है। लेकिन इस चतुर अर्जनवी ने पहले ही अपने दस्तावेज तैयार कर लिए थे, क्योंकि ये अर्जनविज भी अपने कमीशन के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। और उसने मुझे बताया कि पक्षकार पूरे कागजात के साथ रजिस्टर के कोर्ट में आया था और मैं भी उसके पीछे हो गया। लेकिन मैं जब घंटी बजी तो मैंने उनसे भुगतान करने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने मुझे पैसे नहीं दिए। मैंने उनसे कहा कि यह सही नहीं है, लेकिन उमरेड के गवाह जो उनके साथ थे वे कह रहे थे कि अरे आप यहाँ बैठे हैं, पार्टी भास्कर लांजेवार के घर पहुंची, मैं तुम्हें अभी फोन करता हूं, आओ जल्दी से पैसे ले लो और स्टम्प की एक प्रति ले जाओ। अरविंद कवड़ू गिरुलकर ने उक्त चारों व्यक्तियों से पचास हजार रुपये मुझे दिए, लेकिन स्टाम्प की प्रति नहीं दी। जब मैंने स्टाम्प की कॉपी मांगी तो गिरुलकर ने कहा मेरे दोस्त ने जेरोक्स निकाल लिया था, आपको कॉपी मिल गई तो आप इतनी जल्दी में क्यों हैं, हम किसी को धोखा देने वाले लोग नहीं हैं। गिरुलकर ने कहा कि मुझे गुस्सा आ गया और मैंने ऊपर लोगों से कहा कि मैं यह नहीं मानूंगा कि आपने कुछ गड़बड़ कर दी, जैसा कि मैंने कहा था कि आपके पास स्टैम्प में इतना होना चाहिए। उन्होंने मुझे हाँ कहा और फिर कहा कि वे आपको एक प्रति देंगे। लेकिन इस तरह मैं समय समय पर भास्कर लांजेवार से मिला और उनसे कई बार पूछा, लेकिन उन्होंने मुझे एक नहीं दिया। स्टाम्प के प्रति अब तक लेन देन हुए एक वर्ष हो गया है, आप एक वर्ष के बाद भी मुझे मेरी प्रति वापस क्यों नहीं दे रहे हैं? मैं एक साल तक उनसे कॉपी मांगता रहा और एक साल बिना कॉपी दिए दो व्यक्ति मेरे पास आए, एक अरविंद गिलारकर, दूसरा मनोहर केवटे। मैं मकर धोकला से एक साल बाद सिर्फ एक बार मिला था। मैं उसे ठीक से नहीं जानता था क्योंकि मैं बार बार लांजेवार से जेरोक्स की कॉपी मांगता था। लांजेवार ने कहा कि अगर आप कभी मुझसे मिलना चाहते हैं तो मैं जैसा बोलूं वैसा करना पड़ेगा, नहीं तो तेरे घर वाले समेत तेरे को जान से मार दूंगा। वह भास्कर लांजेवार धमकी दे रहा था। मैंने बोला उसको जो बैठक में पचास हजार के एक लाख रुपए है वो मैं दूंगा, जो बैठक का भुगतान करूंगा। लेकिन एक साल बाद उपरोक्त में से दो व्यक्ति मेरे घर आए। उन्होंने कहा कि हम पैसे के लिए आए हैं, आपको पचास हजार रुपए के ग्यारह लाख पचास हजार रुपए हुए हैं, तुमको देना पड़ेगा।
पैसे सुनते मेरे पैर की नीचे की ज़मीन हिल गई। जो एक साल बाद में आके बोलने लगे कि हमने जो पैसे दिए उसके ब्याज समय पैसा देना पड़ेगा। मैंने बोला कि एक पचास हज़ार के एक लाख रुपए दिए, मेरी खेती की रजिस्ट्री करते समय तुम्हारे साथ में आया नहीं, हस्ताक्षर दिया नहीं, आपने एक साल पहले अपने नाम पे रजिस्ट्री कैसे किया? मेरा हस्ताक्षर नहीं है, अंगूठा नहीं है, मैंने नहीं आया, यह आपके नाम पर मेरा खेत कैसे हुआ? लेकिन उन्होंने कहा कि भास्कर लांजेवार मेरा आदमी है, इसलिए वे हमारी वजह से ऐसा कर रहे हैं। उन्होंने कहा आप जिसके पास जाना चाहते हैं जा सकते हैं, तुम हमारा कुछ नहीं कर सकते। ये दोनों लोग कहने लगे। मैंने उनसे कहा कि मैं तुम्हारे खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज कराऊंगा कि तुमने मुझे और मेरे परिवार को धोखा दिया और हमें मरवा दिया। लेकिन दोनों ने कहा कि अगर तुम थाने जाओ, हम तुम्हें और तुम्हारे परिवार को तब तक जिंदा नहीं रखेंगे जब तक हम तुम्हारे बेटे को नहीं मार देंगे। नशे में और तुम भी नशे में हो, हम तुम्हें और तुम्हारे परिवार को कभी भी मार सकते हैं। हम पाँच छः हैं, तुम कुछ नहीं कर सकते, हमारे लिए पुलिस हमारी है। आप ऐसे पहले व्यक्ति नहीं हैं, कई लोग हैं जो कहते हैं कि आपके साथ धोखा हुआ है और हमने उनके साथ धोखा किया है और उनकी किसानों की खेत को चुरा लिया है, लेकिन कोई भी हमें नियंत्रित नहीं कर सकता है। पुलिसकर्मी कुत्ते की नस्ल है, अगर हम उन्हें पाँच से पचास हज़ार रुपये देते हैं तो वे यदि आप उन्हें ऐसा करने के लिए कहते हैं तो वो ऐसा करते हैं, लेकिन वे आपसे आपके खिलाफ मामला दर्ज करा सकते हैं। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि आप मुझे स्टेशन या कहीं और शिकायत किए बिना पैसे दें। यदि आप मुझे खेत नहीं दिया तो हम छह आदमी इकट्ठा होकर तुम्हें और तुम्हारे परिवार को जिंदा मारने की धमकी दे रहे हैं कि तुमने मुझे धोखा दिया, क्योंकि मैंने सोचा कि तुमने मुझे उस समय हमारी कॉपी क्यों नहीं दी। उन्होंने कहा कि कॉपी भास्कर लांजेवार को भेजी गई थी, लेकिन मैंने कहा कि यदि तुम मुझे और मेरे परिवार को जिंदा मार दोगे तो भी खेत पर किसी का कब्जा नहीं होगा। लेकिन वे मानने को तैयार नहीं है और उन्होंने मुझे और मेरे परिवार को जिंदा जान से मारने की धमकी दी। लेकिन उपरोक्त छह व्यक्तियों में से कोई भी इसे स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। मैंने एक लाख रुपए वापस दिए जो मैंने उपरोक्त व्यक्तियों से लिए। पचास हजार cheque number two two nine three one zero दिनांक तीस मार्च 2019 को ही भास्कर लांजेवार पचास हजार पत्नी के नाम पर दिए पचास हजार रुपये, दो एक चेक मारुति भास्कर लांजेवार पचास हजार रुपये लांजेवार के नाम पर दिए। तो मैंने इधर उधर से भुगतान किया और एक लाख रुपए देने के बाद बीच में एक लाख रुपए दिए। मैंने कहा कि अब आप हमारे खेत को हमारे नाम पर स्थानांतरित कर दे, लेकिन वह नहीं है। यह कहने को तैयार भास्कर लांजेवार को जब बताया गया तो उसने कहा कि पहले एक लाख रुपए मिलने के बाद बता दूंगा, लेकिन भास्कर ने ऐसा नहीं किया, बल्कि उसे मुसलगांव के भास्कर लांजेवार दामोदर कवड़ू भिवंकर से जानकारी मिली कि हमारे बत्तीस लाख भास्कर लांजेवार की ओर से संदेश भेजा गया कि हम रजिस्ट्री से नाम घटा देंगे और वापस करने के बाद ही आपको दर्ज कराएंगे। अगर हम भुगतान नहीं करेंगे तो हम अपने नाम से खेत किसी को भी बेच देंगे और हमारे पैसे ले लेंगे। हालांकि मेरा खेत मेरे कब्जे में है और मैं इसे संभाल रहा हूं, लेकिन वे रात रात मेरे खेत में आते हैं और बड़े औजार और चाकू से मुझे मारने के डर से मुझे जान से मारने की धमकी देते हैं। मेरा विनम्र निवेदन है कि उपरोक्त छह दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। ऐसा कहीं किसान और किसान को भास्कर लांजेवार मेरे जैसे व्यक्ति और कई अन्य गरीब लोगों ने गरीब लोगों को कृषि भूखंड और अन्य सोना देकर धोखा दिया है। गहनों और उनके लिए भुखमरी की घड़ी ला दी ताकि उनके पूरे परिवार और उनके बेटे की पत्नी और उनके बैंक और अन्य संपत्ति की उनकी अघोषित संपत्ति की पूरी तरह से जांच की जाए। मेरे गरीब किसान मांग करते हैं कि मेरे साथ न्याय किया जाए और मेरे जैसे अन्य भाई न्याय मिले की पूछताछ करके उन्हें भी मुक्त किया जाना चाहिए।